तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel SSC exam Guru में। तो ये है ratio and proportion का पार्ट टू। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहले क्वेश्चन के साथ। तो आपकी स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन लग चुका है। पहला क्वेश्चन है, एक वर्ष पहले ए और बी के आय का अनुपात तीन अनुपात दो था। ए और बी के आय में बढ़ोतरी का अनुपात क्रमशः दो अनुपात तीन और तीन अनुपात चार है। दोनों के कुल वर्तमान का आय दिया हुआ है। ठीक है, तो ये कह रहा है कि बी की आय का, बी की आय कितनी है वो हमें ज्ञात करवाना है, ज्ञात करवा रहा है। देखिए अब ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को, इस तरह के क्वेश्चन को हम कैसे करते हैं। देखिए हम यहाँ लिख लेते हैं ए ए बी, ठीक है, ए अनुपात बी, और यहाँ पे ये दिए रखा है, यहाँ पे दिया हुआ है तीन अनुपात दो, आय दी हुई है उनके तीन अनुपात दो, जो कि क्या है पहले की है। यहाँ पे लिख लेते हैं हम एक वर्ष पहले की है। ठीक है, ये क्या हुआ पुरानी आय है। तो देखिए अब क्या दिया हुआ है, एक वर्ष के बाद जो चेंजेस आए हैं, जो भी चेंज आया है वो दिया हुआ है। कितना दिया हुआ है देखिए, यहाँ पे हम ए लिख लेते हैं और यहाँ पे हम बी लिख लेते हैं। देखिए कितना दिया हुआ है, दो अनुपात तीन, दो से दो अनुपात से कितनी हो गई है, तीन हो गई है, और तीन अनुपात से ये कितना हो गया, चार हो गया। अब देखिए ये कितना है, ये पहले का है, ये पहले का है, और ये क्या है, वर्तमान का है। ठीक है, जितना चेंज हुआ। अब ऐसे ही ये बी का क्या है, पहले का है, ये पहले की आय है, और वर्तमान में कितनी है वो दी हुई है। वर्तमान में कितनी है हम मानेंगे ये वर्तमान में है। तो आप, आप देखिए जो ये पहले की आय है, ठीक है, जो ये पहले की आय है और एक वर्ष पहले की ये है, ये दोनों सेम होगी या नहीं, ये एक ही है, ये दोनों सेम होगी, और ये क्या है बी की है, ये दोनों क्या होंगी, सेम होंगी। तो हमें यहाँ पे, यहाँ पे तीन यूनिट है, तो हमें भी यहाँ पे कितना बनाना है, तीन यूनिट बनाना है, और यहाँ पे दो यूनिट है तो यहाँ पे भी हमें दो यूनिट बनाना है। अब देखिए तब हम यहाँ पे तीन यूनिट बनाएंगे तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हमें यहाँ पे क्या करना होगा, तीन बटे दो से हमें क्या करना पड़ेगा, इसे गुना करना पड़ेगा। देखिए अब अगर हम तीन बटे दो से हम मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास कितना आ जाएगा, चलिए मैं नीचे लिख देता हूँ यहाँ पे। देखिए अब यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास तीन, ठीक है, और यहाँ पे कितना आएगा, तीन बटे दो से गुना करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा नौ बटे दो। ठीक है, यहाँ पे कितना आ जाएगा, नौ बटे दो आएगा। इसी तरीके से हमें यहाँ पे कितना बनाना है, दो, तो यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करना होगा हमें, दो बटे तीन से हमें यहाँ मल्टीप्लाई करना होगा। तो हमें यहाँ क्या मिलेगा, यहाँ पे मिलेगा दो, और यहाँ पे कितना मिलेगा, आठ बटे तीन। कितना मिलेगा, आठ बटे तीन। अब ये जो है ये बी की वर्तमान है और ये बी की क्या है, पहले की है, एक वर्ष पहले की। इसी तरीके से ये ए की है और ये क्या है, ये ए की वर्तमान की है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन में दिया क्या हुआ है, दोनों की क्या दिया हुआ है, वर्तमान आयु का योग दिया हुआ है। अब देखिए वर्तमान कितनी है, नौ बटे दो और आठ बटे चार, इन दोनों को हम सम कर लेते हैं, जोड़ लेते हैं। देखिए nine by two plus eight by three, आप इनको ऐड कीजिए तो ये क्या कितना आएगा हमारे पास, फोर्टी थ्री बाई सिक्स। देखिए आप कर लेना इसको, यहाँ पे ट्वेंटी सेवन आएगा और यहाँ पे सोलह आएगा, तो हम यहाँ ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, फोर्टी थ्री और यहाँ पे सिक्स एलसीएम लेंगे। तो देखिए अब ये ये फोर्टी थ्री बटे सिक्स ये कितने के बराबर दिया हुआ है हमें, ये दिया हुआ है इक्कीस पाँच सौ के बराबर। कितने के बराबर दिया हुआ है, इक्कीस पाँच सौ के बराबर। हम यहाँ से एक यूनिट निकाल लेंगे और पूछा क्या है, बी की आय, बी की आय पूछिए वर्तमान की, तो बी की आय कितनी हुई, आठ बटे तीन। ठीक है, हम यहाँ से एक यूनिट कितने के बराबर हो जाएगी, इक्कीस पाँच सौ बटे फोर थ्री इंटू में सिक्स, निकालना कितना है, आठ बटे तीन। आठ बटे तीन कितना हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा इक्कीस पाँच सौ बटे में फोर्टी थ्री इंटू में सिक्स, और ये कितना आ जाएगा, आठ बाई थ्री। तो देखिए आपको सीधा सीधा यहाँ पता लग रहा है कि ये फाइव टाइम्स गया, ठीक है, और यहाँ से ये कितनी बार गया, दो बार गया, ठीक है। तो आप इसे सॉल्व करोगे यहाँ पे दस और यहाँ पे, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, आठ हज़ार। तो हमें बी की वर्तमान आयु कितनी मिली है, आठ हज़ार, ठीक है, आठ हज़ार रुपये। तो बी की वर्तमान आयु हमें कितनी मिल गई है, आठ हज़ार रुपये, जो कि किस ऑप्शन में है, ये ऑप्शन नंबर थ्री में है। चलिए अब चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा है। देखिए ए बी और सी के कुल खर्चे का अनुपात दिया हुआ है सोलह, बारह और नौ, और उनकी बचत जो दी हुई है वो दी है बीस प्रतिशत। आय की, आय का बीस प्रतिशत है, पच्चीस प्रतिशत है और चालीस प्रतिशत है, ठीक है। यदि उनकी आय का योग पंद्रह सौ तीस रुपये है तो बी की आय क्या है, ठीक है। देखिए बड़े प्यार से समझेंगे इस क्वेश्चन को, क्या कह रहा है ये, ए बी सी, हमें लिखना है यहाँ पे ए बी और सी, ठीक है। ये अनुपात में दिया हुआ है, अनुपात कितना दिया है इसका, आय का अनुपात कितना दिया हुआ है, सोलह, बारह और नौ, सोलह बारह नौ, ठीक है। ये दिया हुआ है इनकी आय का अनुपात, यहाँ लिख देता हूँ मैं, यहाँ पे दिया हुआ है आय का अनुपात दिया हुआ है। और यहाँ पे क्या किया है, फिर ये कह रहा है कि उनकी बचत के जो है उनकी आय का बीस प्रतिशत, इसका जो है देखिए अब ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को थोड़ा। ए की बचत कितनी होगी, कितनी दी हो, उसकी आय का बीस प्रतिशत होगी। अब पहले देखिए इस ए को देखिए, ए की बचत कितना है बीस प्रतिशत, ठीक है। अब बीस प्रतिशत आपको पता है कितना होता है, एक बटे पाँच होता है, यानी कि आय का बीस प्रतिशत है। आय कितनी हो गई, पाँच यूनिट हो गई, और उस बचत कितनी हो गई, एक यूनिट हो गई, ये कितनी हो गई उसकी बचत हो गई। अब देखिए खर्चा कितना हो गया उसका, उसका खर्चा कितना हो गया बताइए, उसका खर्चा कितना हुआ, बी की आय ज्ञात करवानी है तो खर्चा कितना हुआ उसका, तीन यूनिट हुआ ना खर्चा, सॉरी चार यूनिट खर्चा हो गया उसका, ठीक है। चार यूनिट क्या हुआ, खर्चा हो गया। अरे ये अच्छा थोड़ी गलती हो गई, अच्छा ये खर्चा दिया हुआ है, सॉरी यहाँ पे दिया हुआ है ये खर्चा, ठीक है। तो देखिए इसका खर्चा कितना हो गया, चार यूनिट हो गया ना भाई। भाई आय कितनी है, पाँच यूनिट है, और बचत कितनी है, एक यूनिट है, तो खर्चा कितना हो गया, चार यूनिट हो गया, चार यूनिट हो गया। यानी कि जो चार यूनिट है, ये चार यूनिट जो है ये सोलह के बराबर है, किस किसके बराबर है, सोलह यूनिट के बराबर। भाई खर्चा दिया हुआ है ना एक का सोलह यूनिट के बराबर, तो एक यूनिट कितने के बराबर होगी, चार के बराबर। हमें क्या निकालनी है, आय का Ratio निकालना है। आय कितनी है, एक ही कितनी आय है, पाँच यूनिट, तो चार को हम पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, बीस यूनिट। हमारे पास कितना आएगा, बीस यूनिट हमारे पास कितना आएगा, आय आ जाएगी, एक ही आय निकली। इसी तरीके से हमें बी और सी की आय निकालनी है। ये आपको अच्छे से समझ आया होगा, वीडियो को बार बैक करके आप देख सकते हैं। चलिए अब इसी तरीके से हम निकालते हैं बी की, बी की आय निकालते हैं। कितना दिया हुआ है, पच्चीस प्रतिशत दिया हुआ है। अब देखिए बी की बचत कितनी दी है, पच्चीस प्रतिशत, एक बटे चार होती है पच्चीस प्रतिशत, आपको पता है, ठीक है। एक क्या है, <clears throat> एक क्या है बचत है, एक क्या है बचत है, और आय कितनी है इसकी, चार यूनिट है, ठीक है। खर्चा कितना हो गया, तीन यूनिट खर्चा हुआ, यानी तीन यूनिट किसके बराबर है, इस बारह के बराबर है। एक यूनिट कितनी है इस चार के बराबर, और एक यूनिट कितनी के आई, चार के बराबर, और आय कितनी है, आय कितनी है हमारे पास चार, तो हम इस चार को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो सोलह यूनिट आ गई। ये आपको अच्छे से होना चाहिए अब, क्योंकि मैंने परसेंटेज की वीडियो आप मैं पढ़ा चुका हूँ, तो उससे अच्छे क्लियर होना चाहिए आपको कि ये चार यूनिट ऐसा है, फटाफट कैलकुलेट करके हम यहाँ पुट करना है, हमें यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करना है यहाँ पे, <clears throat> ठीक है। चलिए अब देखते हैं, अब हमारे पास इसी तरीके सी का निकाल लेंगे। सी के कितना बोल रहा है, चालीस प्रतिशत। सी की बचत कितनी है, चालीस प्रतिशत है, यानी कि चालीस प्रतिशत कितना होता है, दो बटे पाँच। पाँच आय थी, दो खर्च, दो बचत कर ली, खर्चा कितना हुआ, तीन यूनिट। तीन यूनिट खर्चा किसके बराबर होगा, नौ के बराबर। एक यूनिट कितना है, तीन के बराबर। भाई एक यूनिट कितने के बराबर, तीन के बराबर। आय कितनी है इसकी, आय है पाँच यूनिट के बराबर, ठीक है। तीन को पाँच से मल्टीप्लाई कीजिए तो हमारे पास कितनी आई, पंद्रह यूनिट। ये अब हमारे पास क्या आया, आय का Ratio आया, ठीक है। ये हमारे पास कितना आया, आय का अनुपात आया। अब क्वेश्चन में पूछा क्या है, देखिए क्वेश्चन को फिर से देखिए, क्वेश्चन को देखिए आप फिर से। यदि उनकी आय का योग दे रहा, आय का योग दिया हुआ है और बी की आय पूछी है। चलिए अब हम इनका सम कर दें, अब इनको हम जोड़ दें तो बी कितना होगा, बीस प्लस सोलह प्लस पंद्रह, ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा हमारे पास, फिफ्टी वन होगा। सोलह और पंद्रह इक्कीस बीस, इक्कीस बीस, वो सॉरी इकतीस बीस इक्यावन हो जाएगा, फिफ्टी वन। अब ये फिफ्टी वन जो है हमारे पास कितना दिया हुआ है, पंद्रह सौ तीस रुपये के बराबर, ठीक है। तो हमें यहाँ से एक यूनिट कि, कितने के बराबर निकल गई, पंद्रह सौ तीस बटे इक्यावन, कित यहाँ से कितना आ गया, ये पचास आ गया, सॉरी यहाँ से कितना आया तीस, भाई तीस आ गया ना, एक यूनिट कितने के बराबर आ गई। अब इसे सोल्व करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा, तीस आएगा, ठीक है। अब हमें पूछा क्या है, पूछा क्या है, बी की आय पूछी है। बी की आय कितनी है, सोलह यूनिट, ठीक है। इस सोलह को हम ती, तीस से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आएगा, चार सौ अस्सी, यानी बी की आय पूछी है हमसे, तो मैं सीधा लिख सकता हूँ यहाँ पे बी कितना आ जाएगा, सोलह इंटू तीस कितना आ गया, सोलह तीन अड़तालीस, चार सौ अस्सी आया, ठीक है। चार सौ अस्सी क्या हो जाएगा, बी की आय हो जाएगी, जो कि ऑप्शन कितना है, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से बहुत क्लियर हुआ होगा ये क्वेश्चन। थोड़ा आपको प्रैक्टिस करना है जिससे आप टाइम वेस्ट ना करो कैलकुलेशन में, तुरंत आपको ratio to fraction, fraction to ratio, ये परसेंटेज आपको याद होनी चाहिए माइंड में। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है, चलिए ये भी अच्छा क्वेश्चन है। ए बी और सी के आय का अनुपात दिया हुआ है, मैं लिख लेता हूँ क्वेश्चन, आप पढ़ लीजिए। ए बी और सी, इसका आय का अनुपात दिया हुआ है तीन सात चार, ये दिया हुआ है आय का अनुपात, ठीक है। अब ये कह रहा है कि उनके खर्चे का अनुपात भी दिया हुआ है चार तीन पाँच, ये उनके व्यय का अनुपात दिया हुआ है, व्यय का अनुपात दिया हुआ है, खर्चे का अनुपात दिया हुआ है।
तो अब देखिए आगे कह रहा है कि यदि ए की आय चौबीस सौ रुपये है और उसमें से वो तीन सौ रुपये बचत करता है तो सी की बचत बताइए। देखिए ए की आय कितनी दी हुई है हमें, अब यहाँ से ही निकालते हैं। देखिए तीन यूनिट है, आपको पता है तीन यूनिट है ए की आय, ए की आय कितनी दे रखी है, तीन यूनिट है, लेकिन हमें पता कितना है, चौबीस सौ, चौबीस सौ रुपये पता है, ठीक है। तो एक यूनिट हमारे पास यहाँ से कितने की आ गई, आठ सौ रुपये के बराबर। कितने के बराबर आ गई, आठ सौ रुपये के बराबर। तो हम यहाँ से थोड़ा स्पेस कर देता हूँ, ये हो गया तीन चार पाँच, चार तीन पाँच, चार तीन और पाँच, ठीक है। ये आ गया इनका व्यय, ठीक है। अब देखिए एक यूनिट कितने के बराबर है, आठ सौ के बराबर। तो यहाँ पे एक ही आय तो दे ही हुई है, ठीक है, चौबीस सौ रुपये। और यहाँ पे कितना हो गया, छप्पन सौ रुपये। और यहाँ पे कितना हो गया इसके लिए, आठ चौक बत्तीस, सी की आय होगी बत्तीस सौ रुपये। हमने यहाँ से आय निकाल ली तीनों की। अब हमें यहाँ पे दिया हुआ खर्चा, बचत कितनी दी हुई है बताइए, एक ही बचत, एक ही बचत देखिए, एक ही बचत कितनी दी हुई है, तीन सौ रुपये, ठीक है। एक ही बचत कितनी दी हुई है, तीन सौ रुपये दी हुई है। तीन सौ रुपये क्या करता है वो, बचत करता है। तो उसका खर्चा कितना है देखिए, ए का खर्चा कितना है, ए का खर्चा कितना हो गया, ए का खर्चा, ए का खर्चा हुआ भाई चौबीस सौ रुपये आय है और तीन सौ रुपये वो क्या करता है, बचत कर लेता है। तो इक्कीस सौ रुपये यानी वो खर्च करेगा, ठीक है, इक्कीस सौ रुपये क्या करेगा वो खर्च करेगा, ठीक है। अब देखिए चार यूनिट खर्चा कितना है ए का, चार यूनिट, ये चार यूनिट किसके बराबर होगी, इक्कीस सौ रुपये के बराबर होगी, ठीक है। चार यूनिट इक्कीस सौ के बराबर होगी। और पूछा क्या है उसने, पूछा क्या है, सी की बचत पूछी है, ठीक है। पहले हम खर्चा निकाल लें सभी का, ठीक है, सभी का खर्चा निकाल लें। तो देखिए यहाँ से एक यूनिट हमारे पास कितनी आई, नीचे दिख तो रहा है ना, चलिए इधर लिख देता हूँ, ये यहाँ तक दिख रहा है इक्कीस सौ रुपये। चलिए ठीक है, ठीक है, कोई नहीं कोई नहीं, ऊपर लिख देता हूँ मैं। ये आ गया हमारे पास एक यूनिट आ गया हमारे पास कितने के बराबर, इक्कीस सौ बटे में चार, एक यूनिट आ गया, ठीक है। अब खर्चा निकाल लेंगे हम सी का, सी का खर्चा कितना है, पाँच यूनिट यानी इक्कीस सौ बटे में चार इंटू में पाँच। अगर यहाँ से हम सोल्व करें तो हमारे पास कितना आ जाएगा, देखिए कितना आया बोलिए, पाँच यूनिट कितनी आके कितने के बराबर आई, चार बीस दो पाँच और इंटू में पाँच, ठीक है। पाँच सौ पच्चीस बटे पाँच कीजिए आप, कितने के बराबर आएंगे, पाँच दस दो बारह और पच्चीस छब्बीस, ठीक है। पाँच यूनिट किसके बराबर आ गई, खर्चा कितने आया, कितना आया छब्बीस सौ पच्चीस रुपये, लेकिन आय कितनी है उसकी बत्तीस सौ रुपये। बचत आ जाएगी हमारे पास, बचत कितनी आ जाएगी सी की, सी की बचत, सी की बचत कितनी आएगी, सी की बचत हमारे पास आ, आ जाएगी। सी की आय में जो कि है बत्तीस सौ रुपये और जो खर्चा कितना है उसका छब्बीस सौ पच्चीस रुपये, तो हमारे पास बचत कितनी आएगी बोलिए, बचत हम यहाँ से माइनस कर लें तो कितना आ जाएगा, पाँच सात और छः, कितना ही होगा भाई, पाँच हो गया ना, पाँच सौ पिचहत्तर रुपये हुआ, ठीक है। तो कितना हुआ, पाँच सौ पिचहत्तर रुपये हो गया, जो कि ऑप्शन नंबर कितना है सी तीन है, ठीक है। तो आपने देखा <clears throat> स्टेप बाय स्टेप हम इस क्वेश्चन को ऐसे कर सकते हैं। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। गर्मी बहुत है और थोड़ा वॉइस में भी मेरी प्रॉब्लम है, तो थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करके चलेंगे क्योंकि थोड़ा वायरल चल रहा है, आपको पता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने। अगला क्वेश्चन देखिए, सोने की कीमत उसके भार के वर्ग के समानुपाती, ठीक है, भार के वर्ग के समानुपाती है। एक व्यक्ति सोने की भार को तीन अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात में बांटकर बांटकर बेचता है, ठीक है, और इससे उसको जो है कुल कितना नुकसान हो रहा है, छियालीस सौ बीस रुपये की हानि हो रही है। तो सोने का आरंभिक मूल्य बताइए। देखिए इस तरीके के क्वेश्चन में <clears throat> आप देखिए, कभी भी सोने को हम तोड़कर बेचेंगे तो उसमें हमेशा क्या होगा, हमें हानि ही होगी, हमें क्या होगा, नुकसान होगा। तो समझते हैं इस क्वेश्चन को। देखिए तीन अनुपात दो अनुपात एक, ठीक है, इसमें उसने क्या किया, इस सोने को तोड़ दिया। पहले देखिए टोटल कितना सोने था, देखिए तीन दो और एक, ठीक है, तीन दो एक यानी छः यूनिट को उसने इस अनुपात में तोड़ दिया सोने को। तो पहले क्या कह रहा है वो, सोने की जो कीमत है उसके भार के वर्ग के समानुपाती है। तो देखिए पहले हम उसका निकालेंगे प्रारंभिक मूल्य, तब वो टूटा हुआ नहीं था, तो टूटा हुआ नहीं था तो कितना था, छः यूनिट था। देखिए प्रारंभिक मूल्य, प्रारंभिक प्रारंभिक मूल्य कितना हो जाएगा, प्रारंभिक मूल्य कितना होगा, छः यूनिट। ठीक है भाई, छः था ना, और उसका स्क्वायर करेंगे हम, कितना हो जाएगा हमारे पास, कितना है छत्तीस यूनिट। लेकिन तोड़ने के बाद, तोड़ा तोड़ा किसमें, तीन अनुपात दो अनुपात एक में तोड़ दिया, तो उसके बाद कितना उसका जो है प्राइस रह जाता है। देखिए तीन का स्क्वायर कीजिए, तीन का स्क्वायर दो का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर, तो ये कितना हो गया नौ, चार और एक, यानी कि कितना हो गया चौदह यूनिट। देखा आपने, पहले क्या था छत्तीस यूनिट, अब रह कितने गया चौदह यूनिट। तो सीधा सीधा हानि कितने की हो रही है, हानि देखें हम, हानि हमारे पास कितनी आई, हानि आई हमारे पास, अगर हम छत्तीस में से चौदह घटाएंगे तो हमारे पास कितना आया बारह बाईस यूनिट आया। हमारे पास जो हानि है वो कितनी आई, बाईस यूनिट आई। अब ये बाईस यूनिट है, अब ये बाईस यूनिट कितने के बराबर दिया हुआ है हमें, छियालीस सौ बीस रुपये के बराबर। क्वेश्चन में देखिए छियालीस सौ बीस रुपये के बराबर दी हुई है, छियालीस सौ बीस रुपये के बराबर। तो क्वेश्चन में पूछा क्या है, प्रारंभिक मूल्य पूछा है, जो कि कितना है छत्तीस यूनिट है। तो देखिए एक यूनिट किस कितने के बराबर होगी, एक यूनिट कितने के बराबर होगी, चलिए थोड़ा दिखेगा नहीं, मैं ऊपर लिख देता हूँ। एक यूनिट कितने के बराबर होगी, एक यूनिट होगी हमारी छियालीस सौ बीस बटे में बाईस। ठीक है, अब कितना लेना है हमें, छत्तीस यूनिट लेना है। छत्तीस यूनिट कितने के बराबर होगी, छियालीस सौ बीस बटे बाईस इंटू में छत्तीस सौ। ठीक है, यहाँ से बाईस से इसको कैंसिल कर लो, दो और एक, यहाँ पे कितना है दो सौ दस से गुना करेंगे तब इसे, तो सिंपल सिंपल देखेंगे दो सौ दस इंटू में कितना आ जाएगा, यहाँ पे छत्तीस आ जाएगा। तो पहले हम देखते हैं यूनिट डिजिट, अगर सिक्स आ रहा है किसी में, जीरो के बाद सिक्स आएगा तो वही ऑप्शन होगा। ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन है आपके पास, ऑप्शन चार में सिर्फ एक ही ऑप्शन मैच खा रहा है, यानी ऑप्शन चार इसका क्या होगा राइट आंसर, जो कि कितना दिया हुआ है पिचहत्तर साठ, कितना दिया हुआ है पिचहत्तर साठ इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलिए आप ये बात ध्यान रखना कि कभी भी अगर सोने को हम तोड़ते हैं तो उसकी कीमत क्या होती है, हमेशा घटती है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। अगला क्वेश्चन देखिए, ए बी के घन के व्युत्क्रम व्युत्क्रमानुपाती है। ए जो है दे दिया हुआ है तीन यूनिट, तीन के बराबर है और बी जो है दो के बराबर है। अगर ए जो है आठ बटे नौ है तो बी का मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, अगर ऐसे ऐसे दिया हुआ है उसमें अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, तो हम चल के है लास्ट में पूछा क्या है, बी का मान पूछा है। तो ध्यान से देखिए ऐसे इस तरह के क्वेश्चन को देखिए, हम देखिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ही चलते हैं। ए दिया हुआ है, इस बी के क्या है, व्युत्क्रमानुपाती है, बी के घन के बोला है उसने, तो हम यहाँ पे घन लगा देते हैं, घन बोला है तो पावर तीन लगा देते हैं। अब देखिए अगर हम इस समानुपाती के व्युत्क्रमानुपाती के चिन्ह को हटाएंगे तो कोई कांस्टेंट टर्म आती है, ठीक है। मान लिया हमने ये कांस्टेंट के है, ठीक है, एक बी क्यू, ठीक है। अब हमें दिया हुआ है ए की वैल्यू दी हुई, बी की दी हुई, तो हम यहाँ पे क्या निकाल लेंगे, कांस्टेंट की वैल्यू, के की वैल्यू निकाल लेंगे हम। देखिए ए कितना दिया हुआ है, ए कितना दिया हुआ है हमें दो, सॉरी ए दिया हुआ है तीन, के बी कितना दिया हुआ है दो यूनिट, यानी दो का क्यूब करेंगे हम तो कितना आ जाएगा हमारे पास, दो का क्यूब आठ होता है, आठ को जब हम तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो के का मान हमारे पास कितना आ जाएगा चौबीस, के का मान हमारे पास कितना आ जाएगा चौबीस। अगर हम इस चौबीस को यहाँ रख दें और ए का मान दिया हुआ है आठ बटे नौ, तो हमें बी का मान मिल जाएगा, यहाँ से बी की वैल्यू निकल जाएगी। देखिए ए कितना है, ए इंटू में अगर हम कहें, हम चलिए इसको ऐसे लिख लेते हैं, के इस वाली इक्वेशन को सोल्व करके हमारे पास कितना मिलेगा बी क्यू, बी क्यू देखिए ए अपॉन के बराबर कितना आ जाएगा, A upon K, K upon sorry K upon A बराबर कितना आ जाएगा बी क्यू, ठीक है। अब देखिए के का मान कितना है चौबीस और ए का मान कितना रख रहे हैं हमें आठ बटे नौ, आठ बटे नौ, तो हमारे पास कितना आ जाएगा बी का क्यूब आ जाएगा, ठीक है। आठ तिया कितने होते हैं चौबीस, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस का कितना हो जाएगा बी क्यूब, ठीक है। अब देखिए बी जब इसका रूट क्यूब, क्यूब रूट करेंगे कितना आ जाएगा, यहाँ पे तीन आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कितना है एक, एक क्या है इसका राइट आंसर है। चलिए कितना आया हमारे पास, कितना आएगा तीन चार छः, ठीक है। ए बी सी कितना आ गया तीन चार छः, और ये दिया कितना हुआ है अठहत्तर सौ रुपये है, यानी कि तीन और चार इनको सम समअप करेंगे हम तो कितना आया तेरह यूनिट, तेरह यूनिट किसके बराबर है अठहत्तर सौ रुपये के बराबर है। तेरह यूनिट कि, किसके बराबर हो गई अठहत्तर सौ रुपये के। पूछा क्या है बी और सी का अं, अं, अंतर पूछा है, बी कितना है चार है, सी कितना है छः है, तो अंतर कितना है दो यूनिट, यानी दो यूनिट की हमें क्या निकालनी है वैल्यू निकालनी है।
तो हमें यहाँ से कितना मिला बोलो, दो यूनिट निकालना है, तेरह यूनिट टोटल है, दिया हुआ है अठहत्तर सौ रुपये, तो हमारे पास कितना हो जाएगा, तेरह छः अठहत्तर, ठीक है, छः दूनी बारह, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, बारह सौ रुपये आ जाएगा, ठीक है, बारह सौ रुपये आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर कितना है, चार है, ऑप्शन नंबर कितना है, चार है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, एक थैला दिया हुआ है, ठीक है, उसमें पाँच रुपये, दो रुपये और एक रुपये के सिक्के हैं, और टोटल सिक्कों जो है उनके रुपये में दे रखा है चार सौ दस रुपये हैं, सिक्कों की संख्या का अनुपात भी दिया हुआ है चार छः नौ। तो पूछा है थैले में दो रुपये के कितने सिक्के हैं, थैले में क्या पूछा है, दो रुपये के सिक्के की संख्या पूछी है। अब देखिए हमें दिया हुआ है पाँच रुपये, पाँच रुपये, दो रुपये और एक रुपये। भाई एक रुपये दिए हुए हैं ना, और उनका क्या दिया हुआ है, अनुपात दिया हुआ है, सिक्कों की संख्या दिया हुआ है चार अनुपात छः और अनुपात कितना दिया हुआ है नौ, ठीक है। अब देखिए ये उनकी संख्या दी हुई है और ये सिक्के दिए हुए हैं। पाँच रुपये के अगर चार सिक्के हम माने, चार यूनिट सिक्के माने, तो अगर हम इन्हें मल्टीप्लाई करें और टोटल सबको मल्टीप्लाई करें और फिर हम उनका सम अप करें, हम उनको जोड़ें, तो चार सौ दस के बराबर होगा, बिल्कुल होगा। देखिए चार पंजे बीस, ये संख्या है, ये क्या है, सिक्कों की संख्या है। देखिए चार पंजे बीस, यहाँ से हमें निकल के आया बीस यूनिट, और यहाँ से कितना निकल के आया, बारह निकल के आएगा, ठीक है, और यहाँ से कितना निकल के आएगा, नौ, ठीक है। अब हम बीस, बारह और नौ को जोड़ें तो कितना आ जाएगा, इकतालीस आएगा, यानी इकतालीस यूनिट किसके बराबर है, चार सौ दस रुपये के। भाई टोटल थैले में कितने रुपए हैं वो दे रखा है ना, देखिए चार सौ दस रुपये हैं, तो एक यूनिट कितने के बराबर आई हमें, एक यूनिट कितने के बराबर आई, चार सौ दस बटे इकतालीस कितने के बराबर आई, दस रुपये के बराबर आई। और पूछा क्या है हमें, दो रुपये के सिक्के, दो रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी है, छः, तो हम छः यूनिट निकालेंगे। छः यूनिट किसके बराबर होगी, छः इंटू दस कितने हो जाएंगे, साठ, छः इंटू कितने हो जाएंगे, साठ रुपये हो जाएंगे। दो रुपये के जो सिक्कों के सिक्के हैं वो कितने हैं, अच्छा संख्या पूछिए, सॉरी रुपयों में नहीं आएगी, केवल साठ ही आएगी, ठीक है। दो रुपये के सिक्के की संख्या कितनी है, साठ है, जो कि ऑप्शन नंबर कितना है, ऑप्शन नंबर तीन है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लग चुका है।
आज थोड़ा तबीयत ख़राब होने के कारण आपको आवाज़ में थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ रहा है, उसके लिए खेद है मुझे, मैं कुछ कर नहीं सकता क्योंकि काफ़ी दिनों से मैं कोई वीडियो भी नहीं ला रहा था, तो मुझे कंटिन्यू तो रखना है। देखिए एक प्रॉब्लम है वो तो रहेगी, लेकिन कंटिन्यू रखना है, ऐसे ही आपको भी कंटिन्यू रखना है, कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना किसी के साथ। चलो देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, तिरसठ के जी, सिक्सटी थ्री के जी जो मिश्र धातु है, तांबा और जस्ता जो है उसके अनुपात दिया हुआ है चार अनुपात तीन दिया हुआ है, ठीक है। और तांबा की कुछ मात्रा उसमें से मिश्र धातु निकाल ली, उसके बाद जो है तांबा और जस्ते का अनुपात दिया हुआ है दस अनुपात नौ है, ठीक है। तो कितनी मात्रा में तांबा निकाला गया है ये पूछा है। अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ोगे तो इस क्वेश्चन में एक चीज़ आपसे कही हुई है, तांबा है सिर्फ उसी से छेड़छाड़ की हुई है, ठीक है, जो तांबा है उसी से ही छेड़छाड़ की हुई है, जस्ते को कहीं छेड़ा नहीं। अगर हम जस्ते को दोनों अनुपात में सेम कर लें, जस्ते को निकालने से पहले और निकालने के बाद जो दिया हुआ अनुपात है अगर हम उनसे सेम कर लें, जो हमारे पास निकल के आएगी तांबे का मात्रा निकल के आएगी, अगर हम उन पे से घटा दें तो हमारे पास बचेगा क्या, तांबे का यूनिट बचेगा जितना हमें निकाला था। देखिए क्वेश्चन को समझते हैं। देखिए पहले क्या अनुपात था, पहले तांबे और जस्ते का अनुपात पहले क्या था, देखिए पहले पहले कितना था, चार अनुपात तीन, चार अनुपात तीन तांबा और जस्ता। ऐसे भी लिख सकता हूं मैं कॉपर और, चलिए तांबा, तांबा और जस्ता लिख देते हैं, ठीक है, चार अनुपात तीन। और बाद में कितना हुआ, छेड़खानी करने के बाद बाद में कितना हो गया वो दस अनुपात नौ, ठीक है। अब देखिए जस्ता हमारे पास कितना है यहाँ पे नौ यूनिट है। अगर हम इसे भी नौ बना ले तो हमारे पास जो निकल के आएगा वो कितने निकल के आएगा, तांबे का मात्रा निकल के आएगी। अब देखिए यहाँ पे नौ है, यह नौ बनाने के लिए हमें तीन से गुना करना पड़ेगा, तो यहाँ भी तीन से गुना करना पड़ेगा, ठीक है। ये कितना हो गया, बारह यूनिट हो गया। ये कितना हो गया एक्चुअल में, बारह यूनिट हो गया ना भाई। बारह में से दस गए तो कितने बचे हमारे पास, दो यूनिट ही तो निकाला हमने। तांबा कितना निकाला, दो यूनिट निकाला, ठीक है। लेकिन दिया हुआ कितना है, अब देखिए दिया हुआ कितना है हमें, टोटल मिश्र धातु कितनी दी हुई है, देखिए टोटल मिश्र धातु कितनी दी हुई है हमें, टोटल मिश्र धातु हमें दी हुई है तिरसठ यूनिट। अब देखिए टोटल कितनी होगी भाई, टोटल तो ये होगी ना नौ यूनिट प्लस बारह, नौ यूनिट प्लस बारह ही तो होगी। देखिए बारह प्लस नौ, भाई बारह क्या है, पहले बारह क्या था, तांबा था, और नौ कितना था, जस्ता था, तो ये कितना किसके बराबर हो जाएगी, तिरसठ यूनिट के बराबर। तो ये कितना आ जाएगा यहाँ से, इक्कीस यूनिट किसके बराबर हो जाएगी, तिरसठ के बराबर, ठीक है। एक यूनिट किसके बराबर होगी, तीन के बराबर, भाई इक्कीस तिया तिरसठ होते हैं ना। अब इस जो तीन यूनिट आया, देखिए पहले बारह था तांबा, जस्ता कितना हो गया दस, तो बचा कितना, दो यूनिट बचा। तो हमें दो यूनिट की तो वैल्यू निकालनी है, दो को हम तीन से मल्टीप्लाई कर देंगे, जो आएगा हमारे पास वो कितनी है, तांबा कितनी मात्रा में निकाला, छः ग्राम में हमने निकाला, जो कि क्या है छः, इसका आंसर होगा। ऑप्शन क्या है आपके पास, छः किलोग्राम, छः के जी। ऑप्शन कितना होगा, ऑप्शन एक इसका राइट आंसर है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे लग चुका है, देखिए देखिए पृथ्वी पर भूमि और जल का अनुपात दिया हुआ है आपको एक अनुपात दो, ठीक है। उत्तरी गोलार्ध में यह अनुपात दो अनुपात तीन है, तो दक्षिण गोलार्ध में अनुपात पूछा है। देखिए इस क्वेश्चन को समझने से पहले आपको एक चीज़ समझनी होगी। देखिए टोटल पृथ्वी ये है, ठीक है, अगर हमें इस बीचों बीच में से काट दूं मैं इसे, जो ये ऊपर का हिस्सा है उसे क्या बोलेंगे हम, उत्तरी गोलार्ध, उसे क्या बोलेंगे हम, उत्तरी गोलार्ध बोलेंगे, ठीक है, उसे क्या बोलेंगे हम, उत्तरी गोलार्ध। और जो बचा हुआ नीचे का है ये वाला हिस्सा, इसे क्या बोलेंगे हम, दक्षिणी गोलार्ध, ठीक है, इसे क्या बोलेंगे हम, दक्षिणी गोलार्ध। अब देखिए अब इसमें दिया हुआ है हमें भूमि और जल, भूमि और जल कितना दिया हुआ है हमें, पृथ्वी पर, पूरे पृथ्वी पर तो दिया हुआ है हमें एक अनुपात दो पे, ठीक है, और उत्तरी गोलार्ध पे कितना दिया है, दो अनुपात तीन पे, ठीक है। अब इसे समझते हैं, लिखते हैं पृथ्वी, पृथ्वी पर दिया हुआ है हमें भूमि, भूमि और जल, पूरी पृथ्वी पे भूमि और जल कितना पता है हमें, एक अनुपात दो, ठीक है। अब देखिए अब ये उत्तरी गोलार्ध जो है, उत्तरी गोलार्ध पे ये कितना आया, भूमि कितनी दी हुई हमें दो, और यहाँ पे कितनी दिया हुआ है तीन, ठीक है, भूमि कितना दिया हुआ है तीन, दो अनुपात तीन में दिया हुआ है भूमि और जल का अनुपात। अब मुझे आप ये बताइए, यहाँ पे निकालना क्या है, दक्षिणी गोलार्ध में हमें निकालना क्या है, दक्षिणी गोलार्ध में निकालना है। अब एक बात है, पूरी पृथ्वी का जो कि पूरी पृथ्वी है, हमें आधा हमने उत्तरी में बांट दिया, आधा क्या बांटा है दक्षिण में। अब जो टोटल होगा, जो टोटल भूमि और जल होगा, वो आधा हमें उत्तरी गोलार्ध में मिलेगा और आधा कहाँ मिलेगा, दक्षिणी गोलार्ध में। तो देखिए यानी कि ये कितना आ रहा है तीन यूनिट, ये कितना आ रहा है तीन यूनिट, और अगर हम इसे जोड़ें तो ये कितना जाएगा पाँच यूनिट, यानी कि इस तीन यूनिट का आधा इसमें होना चाहिए उत्तरी गोलार्ध में, आधा कहाँ पे होना चाहिए दक्षिणी गोलार्ध में। अब देखिए अगर हम इसे ती-, अगर हम इसे कुछ इतना बना लें कि इसका आधा और आधा बट जाए, यानी तीस यूनिट हम इसे बना लें। तीस यूनिट बनाने के लिए हमें दस से गुना करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ भी दस से करना पड़ेगा और यहाँ भी दस से गुना करना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए यानी तीस यूनिट आ गया, यहाँ पे ये कितना है, तीस है, तीस का आधा कितना हो जाए, पंद्रह इसमें बटेगा, पंद्रह उत्तरी गोलार्ध में, पंद्रह दक्षिण में। तो हमें यहाँ पंद्रह बनाने के लिए किससे गुना करना पड़ेगा, तीन से। अगर तीन को यहाँ पे गुना करें दोनों तरफ तो मिल जाएगा हमारे पास, ठीक है। यानी कि ये देखिए यहाँ पे ये कितना आया पृथ्वी पर, दस हो गया अब ये, उसके बाद कितना हो गया, बीस हो गया, और यहाँ पे कितना हुआ, छः यूनिट हो गया, और यहाँ पे नौ हो गया। अगर हम इन दोनों को घटा दें तो हमारे पास जो बचेगा वो दक्षिण गोलार्ध में बचेगा, ठीक है, दक्षिणी गोलार्ध में आ जाएगा। अब देखिए दस में से जब छः यूनिट जाएगा कितना बचेगा, चार, और ये कितना बचेगा, बीस में से अब जब नौ बचेगा, नौ जाएगा तो ये कितना बचेगा, ग्यारह यूनिट, ठीक है। यानी दक्षिण गोलार्ध में भूमि और जल का Ratio कितना आया, चार अनुपात ग्यारह। कितना आया, चार अनुपात ग्यारह। अभी चार अनुपात ग्यारह कितने के बराबर होना चाहिए, पंद्रह के बराबर होना चाहिए ना भाई, आधा आधा होना चाहिए। टोटल भूमि पे कितना है, तीस यूनिट है, तो आधा पंद्रह इस पे होना चाहिए, पंद्रह। देख ग्यारह और चार को हम जोड़ेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, पंद्रह यूनिट आएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको वाकई में मेरी ये मेहनत अच्छी लगी है, आपको अच्छे से समझ आया, तो चैनल को कर दीजिए लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं जल्दी अगली नेक्स्ट वीडियो में।